इसराइली सेना ने गाजा के कोने कोने में घुश कर उसे खंडर में तबदील कर दिया है लेकिन उसके बावजूद वो हमास का सफाया करने में नाकाम्याब रही है उत्री गाजा में जिन इलाकों से आईडियाफ ने हमास को उखाड फेक था अब उन ही इलाकों में हमास की दोबारہ वापसी हो रही है लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि गाजा की राफा शहर में हमास का नेटवर्क अभी भी बरकरार है और राफा से अब इसराइली सेना पर एक के बाद एक बड़े हमले हो रहे हैं जिसकी वज़ा से पीम नितन्याहू की मुश्किले बढ़ गई है दरसल राफा इसराइली सेना के लिए एक मौत का जाल बन गया है जिसमें आईडियाफ बुरी तरह उलच दी जा रही है लेकिन पीम नितन्याहू का कहना है कि राफा से हमास के सफाय के बाद ही आईडियाफ गाजा से बाहर निकलेगी लेकिन आप राफा पर हमले को लेकर इसराइल में विरोज शुरू हो गए है दरसल गाजा में तैनाथ 900 से ज्यादा इसराइली सेनिकों के माता पिता ने इसराइली सेना को एक चिठी लिखी है जिसमें आईडियाफ से मांग की गई है कि वो राफा पर हमलों को रोग दे सेनिकों के इन माता पिता ने राफा को उनके बच्चों के लिए एक मौत का जाल बताया है आपको बता दे कि दो मई को ये चिठी इसराइली सेना को लिखी गई थी इस पत्र के जरिये सेनिकों के माता पिता ने इसराइली रक्षा मंत्री योव गैलेंट और आईडियाफ प्रमुक जनरल हारजी हलेवी से राफा ऑपरेशन रोखने की मांग की गई थी इस चिठी के मुताबिक सामानने जानकारी रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए ये साफ है कि राफा में घुसपैट के संबंद में महीनों की चेतावनियों और घोशनाओं के बाद दूसरी तरफ की सेनाए सक्रिय रूप से हमारे सैनिकों पर हमला करने की तयारी कर रही हमारे बेटे शारिरिक और मानसिक रूप से ठक चुके हैं और अब आप उन्हें इस खतरनाक स्थिती में भेजने का इरादा रखते हैं ऐसा प्रतीत होता है कि ये लापरवाही से कम नहीं है आपको बताते की राफा के बीतर किसी भी इसराइली सैनिक के लिए जटल हालात हैं हमास ने महिनों का वक्त लगा कर वहाँ पर खुद को मजबूत किया है इसके साथ ही राफा के बीतर कई कठिन सुरंगे भी हैं जो पूरे राफा भर में आपस में जुड़ी हुई है और इसको लेकर गाजा के टिनात एक सैनिक की मा आनत ने कहा कि राफा एक मौत का जाल है हमारे सैनिकों की हत्या के लिए जगा तयार करने के लिए हमास के पास बहुत समय था हम बहुत चिंतित और परेशान हैं लेकिन इस सब के बीच बड़ी बात ये है कि इसराइली पी-म बेंजमिन नितन्याहू का कहना है कि गाजा के भीतर हमास का आखरी गड़ राफा है जहां पर हमास की कम से कम चार बटाली इंतनात हैं और हमास के सफाए और बंदकों की रिहाई के लिए राफा पर हमला जरूरी है आपको बता दे कि हमास की कैद में अभी भी इसराइल के 132 नागरिक हैं लेकिन राफा पर हमले को लेकर इसराइली सेना के भीतर कुछ सैनिकों में भी चिंता है ऐसे में एक इसराइली सैनिक की मा इदित का कहना है कि उसके बेटे ने उसे वाटसेप पर मैसेज भेज कर कहा कि वो राफा के भीतर जाने से काफी खौफ जदा है मेरे बेटे का कहना है कि वो हमास के साथ लड़ाई के खिलाफ नहीं है लेकिन राफा के भीतर खुसना इस मिशन को उचित नहीं ठहराता है